दोस्तों, रेगुलर मेथी दाना खाने से आपको कई सारे हेल्थ बेनिफिट्स मिल सकते हैं। अगर आप 10 ग्राम मेथी दाना रात को गर्म पानी में भिगोएँगे और सुबह उठकर खाली पेट इसको खाएँगे और साथ में इसका पानी भी पिएंगे तो इससे डायबिटीज में बहुत फायदा होता है, शुगर लेवल कम होता है। ये फायदा आपको तभी मिलता है अगर आप लगातार आठ हफ्तों तक इसका सेवन करते हैं, यानी दो महीने। दो महीने के बाद आपको असर दिखना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन इसका सेवन आपको लाइफ टाइम करना पड़ेगा, तभी आपका जो ब्लड शुगर लेवल है वह कम रहेगा। इसको छोड़ देंगे तो ब्लड शुगर लेवल फिर से बढ़ जाएगा। जब आप दो महीनों तक लगातार दस ग्राम मेथी दाना हर रोज खाते हैं तो इससे इंसुलिन रेजिस्टेंस इंप्रूव होती है, यानी बॉडी इंसुलिन का बेहतर इस्तेमाल कर पाती है और इससे इंसुलिन की सिक्रीशन इंक्रीज होती है, यानी बॉडी में इंसुलिन ज़्यादा बनती है और इसमें सोल्यूबल फाइबर होता है, ये भी ब्लड शुगर लेवल को कम करता है। रेगुलर मेथी दाना खाने से कोलेस्ट्रॉल भी कम होता है। अगर आप ढाई ग्राम मेथी दाने का पाउडर दिन में दो बार लेते हैं लगातार तीन महीनों तक, तो तीन महीने के बाद आपका जो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल लेवल है वह कम होना शुरू हो जाता है। जो एलडीएल होता है ये बैड कोलेस्ट्रॉल होता है। मेथी दाने में फाइबर होता है जो कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। इसके अलावा मेथी दाने में सेपोनिन्स नाम के पदार्थ होते हैं। यह पदार्थ इंटेस्टाइन के अंदर कोलेस्ट्रॉल को बाइंड कर देते हैं, जिससे कोलेस्ट्रॉल कम मात्रा में डाइजेस्ट होता है, मतलब कोलेस्ट्रॉल की जो एब्जॉर्प्शन होती है वह कम हो जाती है। इससे आपके खून में कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम हो जाता है। कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए आपको ढाई ग्राम मेथी दाने का पाउडर दिन में दो बार लेना है लगातार तीन महीनों तक, और इसको लगातार लेते रहना है जब तक आप अपना कोलेस्ट्रॉल लेवल कम रखना चाहते हैं, छोड़ना नहीं है। इसका अगला फायदा डाइजेशन के लिए होता है। मेथी दाना खाने से कॉन्स्टिपेशन ठीक होती है, इंडाइजेशन ठीक होती है और एसिड रिफ्लक्स ठीक होता है। मेथी दाना जब पानी के संपर्क में आता है तो एक जेल जैसा पदार्थ बनाता है जो कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है। यह जो जेल जैसा पदार्थ होता है यह डाइजेस्टिव एंजाइम्स को भी स्टिमुलेट करता है, यानी जो पाचक रस होते हैं वह ज्यादा मात्रा में निकलते हैं। इससे भोजन जल्दी पचता है और न्यूट्रिशनल एब्जॉर्प्शन बढ़ती है, पोषक तत्व ज्यादा मात्रा में हजम होते हैं। तो डाइजेशन को इंप्रूव करने के लिए आपको दो ग्राम मेथी दाना एक दिन में खाना है। मेथी दाना खाने से बॉडी में इन्फ्लामेशन भी कम होती है, यानी सूजन कम होती है। तो जिन जिन बीमारियों में इन्फ्लामेशन की समस्या होती है उन उन बीमारियों में मेथी दाना फायदा करता है, जैसे कि अर्थराइटिस, स्किन के ऊपर एक्जिमा की समस्या और अस्थमा की प्रॉब्लम। ऐसी जितनी भी कंडीशंस होती हैं जिनमें बॉडी में सूजन होती है, इन कंडीशंस में बेनिफिट होता है क्योंकि मेथी दाना खाने से सूजन कम होती है। इसके अलावा जो मेथी दाना होता है यह लीवर के ऊपर जो स्ट्रेस पड़ता है उसे भी कम करता है, तो लीवर के लिए भी मेथी दाना अच्छा है, लीवर के ऊपर आई हुई सूजन को भी कम करता है। जो पुरुष होते हैं वह अगर मेथी दाने का लगातार सेवन करते हैं तो इससे उनकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन का लेवल भी बढ़ता है। इसके अलावा मेथी दाने का सेवन करने से एक्सरसाइज परफॉर्मेंस बढ़ती है। अगर आप 500 मिलीग्राम मेथी दाने का एक्सट्रैक्ट खाते हैं एक्सरसाइज करने से पहले लगातार आठ हफ्तों तक, यानी दो महीने तक, तो इससे आपकी एक्सरसाइज की परफॉर्मेंस बढ़ती है, आपकी बॉडी के मसल्स की स्ट्रेंथ बढ़ती है, एक्सरसाइज टॉलरेंस बढ़ती है और स्टेमिना बढ़ता है। मेथी दाना खाकर आप वेट लॉस भी कर सकते हैं। अगर आप 8 ग्राम मेथी दाने के बीज हर रोज खाते हैं छह हफ्तों तक, कम से कम डेढ़ महीने तक, तो आपको वेट लॉस के इफेक्ट नजर आएंगे। कारण है कि मेथी दाना खाने से भूख कम होती है, यह एपेटाइट को रिड्यूस करता है। जब भूख कम होती है तो आप कम खाते हैं, जिससे कैलोरी इंटेक कम हो जाता है, आपके शरीर में कम कैलोरीज जाती हैं और फूड के प्रति आपकी जो क्रेविंग होती है वह कम हो जाती है। जब ऐसा होता है तो फिर इससे वेट लॉस होने में मदद मिलती है। हार्ट हेल्थ के लिए भी मेथी दाना अच्छा होता है। अगर आप 10 ग्राम मेथी दाने के बीज हर रोज खाते हैं लगातार छह महीने तक, तो छह महीने के बाद आपको हार्ट हेल्थ के ऊपर बेनिफिट नजर आएगा। इससे आपका ब्लड प्रेशर कम होगा, लेकिन आपको इसका बेनिफिट लेने के लिए लगातार इसका सेवन करते रहना पड़ेगा। तो अगर आप 10 ग्राम मेथी दाने के बीज हर रोज खाएंगे तो आपकी हार्ट हेल्थ इंप्रूव होगी। इसके अलावा स्किन हेल्थ भी इंप्रूव होती है। ऐसी स्किन कंडीशंस जिनमें इन्फ्लामेशन होती है, स्किन के ऊपर सूजन होती है, उनमें बेनिफिट होता है अगर आप मेथी दाने को जेल के रूप में प्रयोग करते हैं। जैसे एक्ने हो गया, तो ऐसी कंडीशंस ठीक होती हैं मेथी दाने का जेल लगाने से। इसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं। कुछ लोगों को एलर्जी हो सकती है, स्किन के ऊपर रैशेज हो सकते हैं, चकत्ते पड़ सकते हैं, सांस लेने में तकलीफ हो सकती है और बीपी लो हो सकता है। ये एलर्जी के सिम्टम्स हैं। अगर किसी को मेथी दाना खाने से ऐसे सिम्टम्स नजर आए, रैशेज, चकत्ते, सांस लेने में तकलीफ, लो बीपी, तो समझिए कि आपको मेथी दाने से एलर्जी है, आपको नहीं खाना चाहिए। मेथी दाने में फाइबर अधिक होने के कारण कुछ लोगों को डाइजेस्टिव इश्यूज आ सकते हैं, जैसे गैस, ब्लोटिंग। ऐसा अधिक फाइबर की वजह से होता है, क्योंकि एकदम से जब आप ज्यादा फाइबर खाना शुरू करते हैं तो आप फाइबर को डाइजेस्ट नहीं कर पाते। अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं तो फिर आप क्वांटिटी कम कर दीजिए और फिर धीरे धीरे जब आपका शरीर इसको टॉलरेट करना शुरू कर दे फिर धीरे धीरे बढ़ाइए। कुछ मेडिसिन के साथ मेथी दाना इंटरेक्शन कर सकता है, उनके कामकाज में बाधा उत्पन्न कर सकता है, जैसे कि ब्लड थिनर मेडिसिन, खून पतला करने की दवाएं और डायबिटीज की इंग्लिश दवाएं। इसके साथ बर्थ कंट्रोल पिल्स। तो अगर आप ऐसी मेडिसिन खाते हैं तो एक बार डॉक्टर से पूछ लें मेथी दाने का सेवन शुरू करने से पहले। और मेथी दाने से हाइपोग्लाइसीमिया हो सकता है, यानी शुगर लेवल ज्यादा कम हो सकता है। तो जब आप मेथी दाने का सेवन करेंगे तो आपको अपने शुगर लेवल्स का ध्यान रखना है कि कहीं नॉर्मल रेंज से ज्यादा कम तो नहीं हो रहे। तो ये थे मेथी दाने के कुछ उपयोग, फायदे, सावधानियां। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much.